ओहो, ओ पहुंच गया। ये, ये मुझे मार्स, मार्स लग रहा है, मुझे मार्स लग रहा है। अरे यार मैं उतरूं कैसे? उतरना है मुझे, मैं उतरूं कैसे? ओके ओके ओके, उतर गया। पता है पिछले एपिसोड में क्या हुआ? हम गए थे सूरज मियाँ के पास, यानी कि सन के पास गए थे, और सन को बोला था कि देखो सन, हमें ना आपके लैंड में ना एक ट्री उगानी है। और सन ने पता है क्या कहा?
तुमसे ना हो पाएगा। हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहे, तुमसे ना हो पाएगा।
लेकिन हमने कहा हमें तो करके दिखाना है, और मैंने ना सन में ने एक ट्री उगा दी। हम मैंने ओक सैपलिंग कर दी सन में। <laughs> यकीन नहीं आता तो पिछले एपिसोड देख लो, यानी कि एपिसोड 1 देख लो। तो आज का वीडियो है द MINECRAFT SPACE MISSION का part 2। अगर पार्ट 1 नहीं देखी तो पहले जाके वो देख लो, वरना तुम्हें part 2 की समझ में नहीं आएगी। तो चलो यार गेम को स्टार्ट करते हैं और मैं तुम्हें बताता हूं कि आज हम क्या कुछ करने वाले हैं। तो आज हम करने वाले हैं farming, यानी कि मैं अपने खाने के लिए कोई ना कोई चीज़ उगाने वाला हूं। और दूसरा मुझे देखना है कि यहाँ पे क्या चीज़ है जिसकी वजह से इतने सारे लोग यहाँ पे इकट्ठा हुए हुए हैं, आखिर यहाँ पे क्या चीज़ है ये भी हमें देखना पड़ेगा। और हाँ, और मुझे दूसरे स्पेसशिप में भी जाना पड़ेगा या फिर हमें दूसरे PLANET पे जाना पड़ेगा। हमारे पास मैप पड़ा हुआ है, वो मैप में देखना है कि हम क्या कुछ कर सकते हैं। तो चलो यार गेम को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम और क्या कुछ कर सकते हैं। तो सबसे पहले ना हमें क्या करना होगा, यहाँ से कबल स्टोन उठाना होगा और मैं बनाने वाला हूँ एक कबल स्टोन मशीन जो कि हमें बहुत सारा कबल स्टोन देगी, जो कि पानी और लावा से मिलके बनता है। और पानी और लावा मैं भूल गया था, तो वो मैं वापस गया हूँ सूरज में और वहाँ से पानी और लावा वापस इकट्ठा करके लेके भी आ गया हूँ। ठीक है, तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। और ये मशीन मैं पहले भी बना चुका हूँ, तो इसको फास्ट फॉरवर्ड करते हैं जितनी जल्दी हो सके। तो यहाँ से लावा और पानी उठा लिया और अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ इसको मैंने कैसे बनाया। तो इसको एक साइड से 3 ब्लॉक है और एक साइड से 1 ब्लॉक है। अब हमें एक साइड लावा डालना है, एक साइड पानी डालना है। तो इस साइड मैं पानी डालता हूँ और इस साइड हमें डालना पड़ेगा लावा। अब जैसे ही लावा आगे पहुंचेगा और ये बन गया। <laughs> सरा पटे। अरे यार नहीं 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 प्लीज नहीं, मरना नहीं मरना नहीं मरना नहीं। पहले ये हमारे पास बहुत कम है, villagers बहुत कम है, मरना नहीं। बच गया, ओह बच गया बच गया बच गया बच गया। अब साइड हो जा प्लीज, साइड हो जा। अरे यार साइड होना था तुझे, मरना नहीं था। ठीक है, तो जल्दी से पानी वापस डालते हैं और हमें बहुत सारा कबल स्टोन चाहिए, बहुत सारा कबल स्टोन चाहिए, बहुत सारा कबल स्टोन चाहिए। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा कि इस लावा को ऊपर से ना ढकना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो भी गिरेगा वो मरेगा। तो और भी कबल स्टोन हमें इकट्ठा करना पड़ेगा, तो इसको भी बंद कर दो। अब क्या है कि कोई भी विलेजर ऊपर आया तो वो मरेगा नहीं, वो बचा रहेगा। हमें villagers की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, मुझे बुक्स चाहिए, हमें मुझे बहुत कुछ चाहिए यार इन villagers से, तो इनकी मुझे आगे भी ज़रूरत पड़ने वाली है। चलो मैं एक काम करता हूँ, कबल स्टोन बहुत सारे इकट्ठा कर लेता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ क्या करना पड़ेगा। ठीक है, चलो काम पे लग जाते हैं।
तो ये भी हो गया और, और यार ओके, तो ये भी हो गया। तो सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर के 3 ब्लॉक्स हमारे पास हो गए हैं और मुझे लगता है अब हमें चलना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। ठीक है, अब मैं चलता, अरे यार मैं खुद ब खुद गिर गया हूँ। ठीक है, हम चलते हैं क्योंकि रात हो गई है। तो अब एक काम करते हैं, सबसे पहले ना हम सो जाते हैं। तो जल्दी से हम चलते हैं, कोई ना कोई बेड पे कब्जा करते हैं। सर पहले से सो रहे हैं बेचारे। <laughs> देखो कितने क्यूट लग रहे हैं। अबे आंखें खोल के कौन सोता है, पागल है क्या? ओके तो चलो यार हम सोने लगे हैं और अब सुबह हो गई तो हम बाकी काम करेंगे। तो हमें क्या करना होगा, हमें देखो हमने कबल स्टोन इतने ज़्यादा इकट्ठा किए हैं, तो उसका काम क्या है, हमें स्लैब्स चाहिए और स्लैब से हम क्या करेंगे, नीचे ना मैं थोड़ा सा जगह बनाने वाला हूँ, यानी कि थोड़ा सा लैंड बनाने वाला हूँ। उससे क्या फ़ायदा होगा कि जब भी हम, हम, हम इलेक्ट्रा का यूज़ करते हैं तो हमें लैंड होना है, इस जगह पे स्पेसशिप पे वापस आना है। तो उसके लिए हमें एक छोटा सा लैंड बनाना होगा ताकि हम वहाँ पे लैंड हो सकें इलेक्ट्रा के थ्रू। तो उसके बगैर अगर हम लैंड होते हैं तो गिरने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए मैंने ये स्लैब्स बना लिए हैं। तो चलते हैं मैदान बनाने, यानी कि लैंड बनाने चलते हैं। एक जगह बनाएंगे जहाँ पे हम हर बारी इलेक्ट्रा से लैंड होंगे। ठीक है, कहीं पे भी जाएंगे तो वहाँ पे हम लैंड होंगे। तो वो जगह बनाते हैं हम जहाँ पे ये पहले से बना हुआ है, सिर्फ हमें स्लैब्स लगानी है। ठीक है, तो चलो काम शुरू करते हैं और ये जगह बनाना स्टार्ट करते हैं। अरे चार, चलो ओके, अभी ये भी हो गया, ये भी हो गया और ये भी हो गया और ये भी हो गया और ये भी हो गया। ठीक है, हमारा काम तो हो गया है। अब ना हमें क्या करना होगा कि ये जो ऊपर स्लैब्स एक्स्ट्रा लग गए हैं ना, हमें ऊपर से ना क्या लाना होगा, पिकेक्स लाना होगा। इनको भी थोड़ा दूर करते हैं। और मुझे थोड़ा एक आइडिया और भी आया हुआ है कि क्यों ना आप farming को भी स्टार्ट करते हैं। तो farming स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा अनलिमिटेड वाटर। ठीक है, अनलिमिटेड वाटर तो हमारे पास है नहीं, तो हमें बनाना पड़ेगा एक ऐसी मशीन जो कि हमें अनलिमिटेड वाटर प्रोवाइड करेगी। ठीक है, तो कबल स्टोन ख़त्म हो गए हैं, वापस से आ जाओ और वापस से बना लो। इस तरह 4 ब्लॉक का बनाना पड़ेगा और हमें 2 बकेट ऑफ वाटर चाहिए। तो 2 बकेट तो हमारे पास पड़े हुए हैं, लेकिन वाटर नहीं पड़ा। तो एक काम करते हैं कि एक वाटर बकेट यहाँ से लेते हैं और एक बकेट जहाँ से लेते हैं। ये टेम्परेरी ले रहे हैं, बाद में हम इसको वापस डाल देंगे जब हमारे पास हम अनलिमिटेड वाटर होगा। तो अनलिमिटेड करने के लिए एक साइड डालो और फिर दूसरी तरफ से फिर डालो। अब ये क्या हो जाएगा कि ये अनलिमिटेड बन जाएगा और हम अपने 2 बकेट वाटर वापस ले सकते हैं। <laughs> ठीक है, तो अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे वापस वाटर डाल देता हूँ, पानी डाल देता हूँ और दूसरा बकेट ना हम वापस डाल देते हैं जहाँ से हमने उठाया था। तो हमने जहाँ से उठाया तो इसको भी वापस डाल दो। ठीक है, ये हो गया हमारा। अब हम कुछ एक्स्ट्रा करते हैं, farming करते हैं। farming करने के लिए हमें काफ़ी ज़्यादा डर्ट चाहिए, तो 16 डर्ट हमारे पास पहले से पड़े हुए हैं, तो उसको हम करते हैं, एक काम करते हैं यहाँ पे यहाँ पे करते हैं और हाँ सही है, सही है, ठीक है। तो पीछे की तरफ हम पीछे की तरफ यानी कि यहाँ पे नहीं, हमें यहाँ पे वाटर डालना पड़ेगा और यहाँ पे हम एक छोटा सा farming करते हैं। और हमारे डर्ट भी ख़त्म हो गए, एक रह गया। चलो इसको एक काम करते हैं, बाहर ना हम एक ओक सैपलिंग का ट्री लगाएंगे, उसके लिए इस डर्ट को रख लेते हैं। तो लास्ट डर्ट का भी यूज़ कर लेते हैं, हम एक ओक सैपलिंग ले लेते हैं और एक काम करते हैं, हम बाहर जाते हैं और इसको उगा के आते हैं। जब हम farming करेंगे तो जब तक ये उगी जाएगा, मुझे लगता है, पता नहीं ये उगेगा नहीं उगेगा ये मुझे नहीं पता। अगर ये उग गया तो हम बाहर लैंड को भी थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं और उसमें और भी ज़्यादा ट्री लगा सकते हैं, हमें काफ़ी ज़्यादा लकड़ी मिल जाएगी। तो इसको लगाते हैं यहाँ पे और यहाँ पे हम ट्री को लगा देते हैं और यहाँ पे ये थोड़ा ऊपर ही हो गया है <laughs> तो यहाँ पे ट्री को लगा देते हैं। अब क्या होगा, जब हम farming कर रहे होंगे ना तो ये उग गया तो ठीक है, अगर नहीं उगा तो वापस ले लेंगे यार इसको, सिंपल। अभी यहाँ से पानी लेना होगा, दो बकेट हमारे पास, क्योंकि दो ही बकेट हैं, तो यहाँ पे पानी छोड़ देते हैं ताकि हमारी डर्ट है ना वो वीट हो जाए, यानी कि गीली हो जाए, और उसमें हम आराम से फिर farming कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो हमें farming के लिए चाहिए होए, होए चाहिए। तो होए से क्या होगा कि हम इसके ऊपर वाला डर्ट को हटा सकते हैं और farming कर सकते हैं, बगैर होए के farming नहीं कर सकते। तो यहाँ से ये हटा दो और फिर farming करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये अब वीट हो जाएगी अपने आप, ठीक है, क्योंकि पानी के करीब ही है। तो इसमें हम अब कुछ ना कुछ उगा देते हैं। तो हमारे पास क्या कुछ है, हमारे पास बहुत कुछ है, लेकिन मैं वीट सीड को उगा रहा हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ब्रेड चाहिए। तो हम इस पूरे में वीट सीड को अभी उगा देते हैं। वाह, तो उगा दो, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, और यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, और यहाँ पे भी। यार मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं ये सोच रहा हूँ कि देखो हमारे पास villagers भी हैं, हम ब्रेड से सिर्फ गुजारा नहीं कर सकते, तो हम एक काम करते हैं, एक साइड गाजर भी उगा देते हैं और दूसरी तरफ आलू भी उगा देते हैं। तो यहाँ पे मैं गाजर उगा लेता हूँ। चलो मैं तुम्हें मैप दिखाता हूँ। ये देखो ये मैप है, इसमें जो वाइट वाला है ना ये हम हैं, ठीक है। इसके हमारे जो करीब है ना, करीब वो है सन, और सन के जो करीब है ना वो ये planet है। तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इस planet पे जाऊँ, सबसे करीब हमें ये पड़ता है। तो इस planet पे आज हम जाएंगे और पता करेंगे वहाँ पे हमें क्या मिलता है और हम आगे क्या कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इलेक्ट्रा को उठा लेते हैं यहाँ से, यहाँ से फायरवर्क्स को उठा लेते हैं। और यार फायरवर्क्स हमारे पास सिर्फ 11 रह गई हैं, बहुत बुरा होने वाला है हमारे साथ <laughs> बहुत ज़्यादा। अगर ये फायरवर्क्स ख़त्म हो गई तो पता नहीं मैं क्या करने वाला हूँ। और फायरवर्क्स मुझे बनानी पड़ेंगी यार, उसके लिए भी मुझे चीज़ें की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। यहाँ से जो चीज़ें मुझे काम की है ना वो मैं ले लेता हूँ, ताकि हमारे दूसरे planet पे वो अगर काम आ जाएँ, किसी भी काम आ जाएँ। तो यहाँ से एक बकेट ले लेता हूँ ताकि अगर खो दूँ तो भी एक ही बकेट हमारा चला जाए, बाकी बकेट रह जाए हमारे।
तो मैं जा रहा हूँ अब दूसरे प्लेनेट के पास और देखते हैं अगले प्लेनेट के पास हमें क्या कुछ मिलता है। और वो प्लेनेट कौन सा है, मुझे लगता है वो mars planet है। तो देखते हैं हम क्या कुछ कर सकते हैं। ओए <laughs> हमारा ट्री भी उग गया है। कभी सोच सकते हो कि यार हमने space में ट्री उगा, ये कभी सन में ट्री उगा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं हम। तो अब हमारा उड़ने का टाइम हो गया है। पहले हम जाएंगे सन में और सन से जाएंगे हम दूसरे प्लेनेट पे, ठीक है। तो वो करीब पड़ता है तो उड़ना पड़ेगा। ये जंप किया और ये <laughs> ठीक है, सन के पास पहले उतरते हैं फिर अगले प्लेनेट पे जाएंगे। तो कहाँ उतरे, कहाँ उतरे, कहाँ उतरे, यहाँ पे उतर जाते हैं। ओके, ओह उतर गया, उतर गया, उतर गया। अभी हमारी, हमारी, हमारी दूसरी प्लेनेट किस साइड है, वहाँ पे जाना पड़ेगा, इस साइड है, तो यहाँ से उड़ना पड़ेगा हमें। चलो यार उड़ना स्टार्ट करते हैं। मुझे डर लग रहा है, हमारे पास सिर्फ 9 रह गई फायरवर्क्स, एक भी अगर खो दिया तो मैं निकल जाऊंगा। हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करनी, हमें ज़्यादा, ओहो ओहो ओ पहुंच गया। ये, ये मुझे मार्स, मार्स लग रहा है, मुझे मार्स लग रहा है। अरे यार मैं उतरूं कैसे, उतरना है मुझे, मैं उतरूं कैसे? ओके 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 उतर गया। ओह गॉड उतर गया, उतर गया। हमारा सिर्फ एक फायरवर्क, ओ हमारा एक फायरवर्क तो यूज़ हुआ, लेकिन ओ माय गॉड ये देखो, ये villagers के काम आएंगे यार। वो भी मिल गया, ओ एरो भी मिल गया हमें, कोल, काफ़ी ज़्यादा कोल मिल गया। इस कोल की मदद से हम और भी ज़्यादा कोल बना सकते हैं, 4 कोल बना सकते हैं। और मेरे पास चिकन मिल गए मुझे, चिकन एग्स मिल गए मुझे। वाह ओके फायरवर्क्स भी मिल गया यार। यार मुझे फायरवर्क्स चाहिए था, फाइनली फाइनली मिल गया मुझे। ओह गॉड फाइनली मुझे मिल गया। ओ मज़ा आ गया, मज़ा आ गया यार। इस बार मुझे जो चीज़ें मिली हैं ना वो मेरी सारी की सारी काम की हैं। तो मुझे ये थोड़ी गेम की भी समझ में आ गई है, हर प्लेनेट पे कुछ ना कुछ रखा हुआ है जिसकी मदद से हम यहाँ पे Survive कर सकते हैं। और, और कुछ है यहाँ पे। अभी मुझे क्या करना है कि मुझे यहाँ तलाश करनी है कि यहाँ पे मुझे और क्या कुछ मिल सकता है, ठीक है। हमारे पास सैंड स्टोन पड़ा हुआ है और ये सैंड भी पड़ा हुआ है ब्राउन कलर का। लेकिन यार अगर हमें सिंपल वाला सैंड मिल जाए ना, तो सिंपल वाला अगर सैंड मिल गया तो हम क्या कर सकते हैं कि हम बना सकते हैं ग्लासेस। याद होगा तुम्हें एपिसोड 1 में मैंने क्या किया था कि villagers के जो स्पेसशिप है ना उसका ग्लासेस मैंने तोड़ दिए थे। <laughs> अंदर मुझे इंटर होना था तो मैंने शॉर्टकट से गया था तो वो मैंने ग्लासेस तोड़ दिए थे। तो हम उनके ग्लासेस को रिपेयर कर सकते हैं अगर हमें सिंपल वाला सैंड मिल जाए तो। तो यहाँ पे ये देखो, ये देखो, ओ माय गॉड, ये ऊपर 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 वाला हिस्सा है, अरे यहाँ पे नहीं है, ऊपर ऊपर वाला हिस्सा है ना वो है नॉर्मल सैंड, यानी कि वो नॉर्मल वाला सैंड है जिससे हम ग्लासेस बना सकते हैं। तो एक काम करते हैं, जो ऊपर ऊपर वाला हिस्सा है ना जहाँ पे सैंड रखा हुआ है वो सैंड ले लेते हैं। ये सैंड हमारे काम की, इसमें हम क्या कर सकते हैं कि इसमें हम ना हम बम्बू वगैरह भी उगा सकते हैं और हम शुगर कैन वगैरह लगा सकते हैं। और हम क्या कर सकते हैं कि इसमें ना इससे हम ग्लासेस बना सकते हैं।
तो ग्लासेस की तो हमें ज़रूरत है यार। तो यहाँ के ऊपर जो जो कुछ सैंड है ना वो मैं सब कुछ ले लेता हूँ और फिर हमारा जो काम आएगा वो भी ले लेंगे, ठीक है। काम की जो भी चीज़ होगी वो ले लेंगे। तो रात होने वाली है, उससे पहले कि रात हो जाए मुझे यहाँ से निकलना पड़ेगा। मुझे, मैं वापस जा रहा हूँ अपने स्पेसशिप में और उसके लिए मुझे सबसे पहले पहुँचना पड़ेगा सूरज के पास। तो सूरज है इस साइड और स्पेसशिप हमारा दूर है। एक काम करते हैं, शॉर्टकट पकड़ते हैं क्योंकि मेरा रॉकेट ज़ाया ना हो जाए। तो मैं जा रहा हूँ अपने स्पेसशिप के पास। मुझे नहीं पता मैं अब उतरूँगा कैसे, मैंने वो जगह इसलिए बनाई थी। हमने 3 रॉकेट ज़ाया कर दिया, 3 रॉकेट। ओ माय गॉड यार, ये ज़ाया कर रहा हूँ मैं। मुझे रॉकेट बनाने पड़ेंगे, फिर से बनाने पड़ेंगे। ये फायरवर्क्स वाले रॉकेट हैं, ये मुझे वापस से बनाने पड़ेंगे। ओके तो मैं पहुंच गया। अरे यार, ओ गॉड, नहीं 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 नहीं, प्लीज नहीं नहीं। हमने इतने ज़्यादा रॉकेट ज़ाया कर दिए, फायरवर्क्स के इतने ज़्यादा ज़ाया कर दिए मैंने। ओके हम ऐसे जाते हैं, वैसे जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ठीक है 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 ठीक है, okay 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 okay, नहीं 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 नहीं, ओह ओह गॉड, लैंड करना बड़ा मुश्किल लगा मुझे यहाँ पे यार। इतना मुश्किल है नहीं जितना मुझे लगा है। ठीक है, मैं वापस ऊपर जा रहा हूँ और ऊपर मैं अपना इस सामान को भी रखता हूँ और इन सामान का कुछ यूज़ भी कर लेते हैं। तो सबसे पहले काम करते हैं, वो ये काम करते हैं कि मैंने ये जो एग्स मिली है ना उनको यूज़ कर लेते हैं। वाओ, चिकन निकल आया। <laughs> 2 3 4, 4 हो गए, 4 हो गए हैं। और ये हमारी अभी तक उगी नहीं है। ये भी जब बड़ा हो जाए तो हम इन चिकन को खाना खिला के इनसे बच्चे पैदा करवा सकते हैं। अभी हमारे पास ये नहीं यार, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं। तो मेरे पास है वीट सीड है, तो वीट सीड इसको खिला के इसमें 1-2 बच्चे तो निकल ही आएंगे। तो ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया। ठीक है, हमारे पास वीट और बन जाएगा। ओ हो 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 हो, बच्चे भी आ गए। और ये दुनिया की पहली मुर्गियां होंगी जिन्होंने बच्चे दिए। <laughs> वैसे मुर्गियां अंडे देती हैं लेकिन minecraft में बच्चे भी देती हैं। मैं विलेजेस के लिए भी बहुत कुछ लेकर आया हूँ, तो विलेजेस के लिए भी गिफ्ट हैं, वो उनको वापस दे देते हैं। और फिर विलेजेस क्या होंगे, को, कोई लाइब्रेरियन बन जाएगा तो हमारा कोई कार्टोग्राफर बन जाएगा और उन विलेजेस के पास भी हमें बहुत कुछ मिलेगा। तो चलो एक मैं रखता हूँ यहाँ पे, एक पहले रख दिया था और एक रखते हैं यहाँ पे। तो इससे क्या होगा कि विलेजेस के करीब आएंगे तो वो प्रोफेशनल कोई ना कोई जॉब करने लग जाएंगे। और हाँ, मैं एक चीज़ तुम्हें और भी दिखाता हूँ, वो ये है कि यहाँ से ना हम पिकेक्स को उठाते हैं और जो हमारे पास ये, अ, जेल रोड है ना, इसको भी आयरन रोड कहते हैं इसको आई थिंक। तो आयरन रोड है ना, इसको भी निकाल के मैं तुम्हें दिखाता हूँ इसके अंदर है क्या। इसके अंदर एक गेट है, ये गेट देख रहे हो, इसके अंदर ये गेट है और ये गेट के अंदर क्या है ये मुझे भी नहीं पता और पता नहीं क्या होगा इसके अंदर। तो यहाँ से इसको तोड़ दो और यहाँ से इसको तोड़ दो।
तो अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि उस गेट के अंदर क्या है। इस गेट के अंदर क्या है, देखो एक नहीं दो नहीं तीन तीन चेस्ट नज़र आ रहे हैं मुझे, थ्री थ्री चेस्ट नज़र आ रहे हैं। और उन चेस्ट में क्या होगा और पता नहीं क्या मिलने वाला है वो हमें देखना पड़ेगा अगले पार्ट में, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है और आज हमने बहुत कुछ किया है। तो इसको हम देखेंगे अगले पार्ट में। सोचो अंदर क्या होगा, मुझे कमेंट्स करके बताओ अंदर क्या कुछ हो सकता है। कमेंट्स करो यार, बताओ अंदर क्या हो सकता है, ठीक है। और हम बाकी खेलेंगे अगले पार्ट में, ठीक है। तो चलो यार अपने गेम को भी एंड करते हैं। I hope यार तुम्हें मज़ा आया होगा। और मुझे बताओ कि मैप में मैं कौन से प्लेनेट पे जाऊं। यहाँ पे पूरा galaxy है, पूरा space है, तो हर प्लेनेट यहाँ पे है, इस मैप में हर प्लेनेट है। तो मुझे बताओ यार मैं कौन से प्लेनेट पे जाऊं। और मैं एक काम करता हूं, मैं चारकोल भी बना लेता हूं साथ में, आगे हम खेलेंगे अगले पार्ट में, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट्स करो और सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल I am Khaleel को, और साथ में बेल आइकन भी दबा देना। और हाँ यार मुझे ना Instagram पे फॉलो करो, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 6000 फॉलोअर्स है, मुझे 10,000 फॉलोअर्स करने हैं। या दिखा दोगे Khaleel आर्मी इज़ बेस्ट, तो मुझे Instagram पे फॉलो करो और मुझे 10,000 फॉलोअर्स चाहिए, ठीक है। 10,000 फॉलोअर्स कर दो यार प्लीज़, ठीक है। Instagram ये वाला अकाउंट है, तो इस पे जाओ और मुझे फॉलो करो। तो आज के लिए इतना ही, बाय।